हेलो दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है selection manch पे। बहुत दिनों के बाद मेरा ये सेशन हो रहा है दोस्तों, और इस सेशन को आप मिस मत करना। आपके बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको इस इस सेशन में मिलने वाले हैं, इसलिए शुरुआत से लेके एंड तक इस सेशन में आप लोग बने रहना। और इस सेशन में मैं आपको बताऊंगा कि Quant को कैसे ओवरकम करना है भाई, Quant पे कैसे विजय प्राप्त करनी है। आप सभी को लगता है कि Quant थोड़ा मुश्किल है, मुझे उम्मीद, मुझे पता है, मुझसे बहुत सारे बच्चे मिलते हैं, वो सब यही बोलते हैं कि सर Quant मुश्किल हो रहा है, बाकी सब तो हम कवर अप कर पा रहे हैं। तो देखो, इसमें कोशिश करूंगा मैं कि तुम्हारी उन सब गलतफहमियों को थोड़ा दूर करूं, है ना। तो कोशिश मेरी यही रहेगी कि किसी भी तरीके से आप लोगों को स्कोर को मैक्सिमाइज कैसे करवाया जाए, आपके लोगों को स्कोर को कैसे आगे तक बढ़ाया जाए, जो अभी बहुत स्लो प्रोसेस में चल रहा है उसको कैसे पेस में लाया जाए, ठीक है, कैसे मैक्सिमम स्कोर किया जाए, ठीक है। तो इसी पे चर्चा आज मैं करने वाला हूँ, तो आप मिस मत करना इस सेशन को, बहुत ध्यान से देखना, सभी बैंकिंग एस्पायरेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट सेशन है, ठीक है। देखो भाई, तो सबसे पहले बात करते हैं कि सेशन किस बारे में है। ये सेशन आपके syllabus के बारे में है दोस्तों। देखो, तो सबसे पहली बात आती है कि एग्जाम का पैटर्न किस तरीके का होता है सर, एग्जाम में क्या रहता है। तो हमारे देखो एग्जाम जो होते हैं बैंकिंग के, बहुत सारे एग्जाम्स होते हैं एक साल के अंदर। जैसे ये वाला एग्जाम है, IBPS PO का एग्जाम है, rrb PO का, RRB clerk का एग्जाम है, ठीक है, IBPS PO का एग्जाम है, IBPS clerk का एग्जाम है ये वाला, ठीक है, SBI PO, SBI clerk का एग्जाम है, ठीक है। अगर प्री की बात मैं करूं तो लमसम सेम जैसा ही पैटर्न रहता है, सिर्फ आरआरबी का एग्जाम जो होता है वो थोड़ा सा अलग होता है। ये आरआरबी जो वाला जो पेपर है ना, ये थोड़ा सा अलग होता है, बाकी सारे के सारे सेम होते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसमें क्या होता है, चाहे पीओ का एग्जाम हो चाहे क्लर्क का एग्जाम हो, 40 क्वेश्चंस 40 मार्क्स और कंपोजिट टाइमिंग होती है, ठीक है। और IBPS PO में क्या 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स, उसी तरह IBPS clerk में 35 क्वेश्चन 35 मार्क्स, 20-20 मिनट का सेक्शनल टाइमिंग का रहता है हिसाब किताब। SBI PO का भी प्रीलिम्स का सेम है और SBI clerk का प्रीलिम्स का भी बिल्कुल सेम है, 20 मिनट्स 20 मिनट्स की बात हो रही है, ठीक है। तो इसमें तो कुछ ज़्यादा खास तुम्हें जानने की जरूरत नहीं है, आप सभी लोगों को आता भी है, ठीक है। मैं मुद्दे की बातें ज़्यादा करूंगा दोस्तों, है ना। देखो ध्यान से, ये भी syllabus का ही फंडा है आपका, ये भी आपका पार्ट है, किस तरह का एग्जाम में किस तरह, कितने पेपर में कितने क्वेश्चंस आते हैं मेंस के में। तो देखो R, R R B P O में 40 क्वेश्चंस 50 मार्क्स, कंपोजिट टाइमिंग रहती है इसमें, है ना। ये भी 40 क्वेश्चंस 50 मार्क्स। IBPS PO का जो मेंस का एग्जाम होता है उसमें देखो 35 क्वेश्चंस 60 मार्क्स और 45 मिनट्स। बेसिकली ये जो पेपर होता है डेटा इंटरप्रिटेशन का पेपर होता है, इंटरपर्सनल स्किल्स का होता है। IBPS clerk का एग्जाम भी देखो 50 क्वेश्चंस 50 मार्क्स 45 मिनट्स।
SBI PO का जो मेंस का क्वेश्चन है, इसमें कितने हैं? थर्टी, और टोटल कितने मार्क्स हैं ये? फिफ्टी मार्क्स हैं। और SBI clerk में फिफ्टी और फिफ्टी मार्क्स हैं, और टाइमिंग क्या है? फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव। तो यहाँ थोड़ा सा फर्क है, IBPS PO में कितना सिक्सटी मार्क्स का मामला है, SBI PO में कितने मार्क्स का मामला है बेटा? फिफ्टी मार्क्स का मामला है। पेनल्टी वगैरह तुम जानते हो पॉइंट टू फाइव की, यानी कि पच्चीस परसेंट पेनल्टी रहती है, वन, वन फोर्थ की पेनल्टी बोलते हैं इसको, ठीक है। चलो तो सबसे पहले बात करते हैं हमें क्या करना है सर, किस तरीके से करना है हमें। देखो सबसे पहले बात मैं आप लोगों के साथ करने वाला हूँ स्पीड मैथ्स के बारे में, ठीक है। और ये जो आपका प्री का एग्जाम होता है इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे वो क्लर्क का एग्जाम हो चाहे वो पीओ का एग्जाम हो। स्पीड मैथ्स से मेरा तात्पर्य इन तीन चीज़ों से लेने का क्या है, सिंप्लीफिकेशन, अप्रोक्सीमेशन, यानी कि आपकी बेसिक कैलकुलेशंस, आपकी बेसिक कैलकुलेशंस कहाँ जा रही हैं, बेसिक कैलकुलेशंस पे आपकी पकड़ किस तरीके की है, बेसिक कैलकुलेशन आपकी कहाँ जा रही है, ठीक है। असली मुद्दा है ये। Practice on average based question, ये बहुत ज़रूरी है, कॉन्सेप्ट ऑफ एवरेज भी कवर्ड होना चाहिए। पहले इसकी बात मैं कर लेता हूँ, थोड़ा ध्यान देना सब लोग, है ना। देखो अगर प्रीलिम्स की बात मैं करूँ, अगर प्रीलिम्स की मैं बात करूँ तो इन तीनों से मिला के चौदह से पंद्रह क्वेश्चन आप मान के चलो आते ही आते हैं, चाहे वो क्लर्क का एग्जाम है या वो पीओ का एग्जाम है। आउट ऑफ थर्टी फाइव क्वेश्चंस पंद्रह क्वेश्चन आ रहे हैं पैंतीस में से, यानी कि थ्री बाई सेवन। और बेटा जो मुझसे परसेंटेज पढ़े उन सबको पता है कि forty two point eight four percent होता है ये। तो कितना परसेंटेज का पार्ट कवर कर लिया इन्होंने, forty two point eight four percent, आधे से थोड़ा सा ही कम है ये। इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि अगर हमको प्रीलिम्स निकालना है तो उसके लिए इन तीनों पर पकड़ बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी, very very important for prelims perspective, ये तीन चीज़ें। और क्वाड्रेटिक, क्वाड्रेटिक इक्वेशंस तो आज की डेट में मेंस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। आज की डेट में सिर्फ क्वाड्रेटिक इक्वेशंस को सॉल्व करना नहीं रह गया है बेटा। इसमें मान लो अगर मैंने कोई इक्वेशन लिखी x square minus eight x plus twelve equals to zero, मैंने कोई ऐसी इक्वेशन तुम्हारे सामने लिख दी, तो आप मुझे ये बताना पड़ेगा आपको सम ऑफ रूट्स इसका कितना होगा।
और प्रोडक्ट ऑफ रूट्स कितना होगा। मैं बस जनरल सी जानकारी बस कमेंट बॉक्स में बता देना मुझे, जिन जिनको पता हो इसके बारे में, ठीक है। और जो क्वेश्चंस मेंस में बन रहे हैं वो थोड़े से कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस बनते हैं। पहले ऐसे कभी ऐसे सीजीएल मेंस में पूछे गए थे क्वेश्चन, उस लेवल के क्वेश्चंस आजकल मेंस में पूछे जा रहे हैं, थोड़ा थोड़ा उससे मिला जुला के, है ना, थोड़ा अच्छे लेवल के कॉन्सेप्ट्स यूज करने लगे हैं मेंस में, इसीलिए क्वाड्रेटिक इक्वेशन इंपॉर्टेंट हो जाती है pre as well as for mains, ठीक है। नंबर सीरीज, नंबर सीरीज जो है, number series again, number series again pre हो चाहे मेंस हो, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। प्री में भी नंबर सीरीज के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और मेंस में भी नंबर सीरीज से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो इन तीन चीजों पे ना बहुत अच्छी पकड़ बनानी चाहिए बेटा आपको। एक दो क्वेश्चन आपको निश्चित ही मिलने वाला है क्वाड्रेटिक इक्वेशन से। प्री में तो चार पांच मिलेंगे, मेंस में दो क्वेश्चन कहीं नहीं गए, ठीक है, तीन भी आ सकते हैं, तो आपको ध्यान देना है इन चीजों पे, ठीक है। नंबर सीरीज के दो तीन क्वेश्चन जरूर आएंगे रॉन्ग नंबर सीरीज से रिलेटेडली, ठीक है। चलो, और एवरेज तो हमको करना ही है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं अपने अर्थमेटिक के बारे में। देखो, मैं आपका समय बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करना चाहता, मैं आपके समय को समझता हूं, इसीलिए मैं आपको सिर्फ काम की चीजें समझाने वाला हूं। एक एक चीज को समझना। अरिथमेटिक के दो ही पिलर होते हैं, अरिथमेटिक के दो पिलर होते हैं, कौन कौन से? परसेंटेज और दूसरा पिलर होता है रेशियो। ये दो ही पिलर हैं बेटा, परसेंटेज और रेशियो। हमारे अरिथमेटिक के दो ही पिलर होते हैं, कौन कौन से? ये वाले, ठीक है, ये दो ही पिलर हैं हमारे, परसेंटेज और ratio. These two are pillars of arithmetic, ठीक है। अब बात आती है कि सर परसेंटेज पे इतना जोर क्यों दे रहे हो आप, रेशियो पे इतना जोर क्यों दे रहे हो? देखो तो समझो ध्यान से, ये जो चार पॉइंट है इनको ध्यान से समझो बेटा। एफिशिएंसी इन कैलकुलेशन, सिंप्लीफिकेशन में परसेंटेज से रिलेटेड क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। आपकी कैलकुलेशन की एफिशिएंसी बढ़ जाती है, आप अच्छे तरीके से क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाते हो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी के साथ, ठीक है। दूसरा, basic to moderate level questions हम कवर कराने की कोशिश करेंगे आपको, basic to moderate level questions, जिससे हमारा बेस अच्छा बनता है। उसके कुछ टाइम के बाद मेंस के क्वेश्चंस पे हम आ जाएंगे। वैसे मैंने बेसिक आपका बहुत कवर करा दिया परसेंटेज का ऑलरेडी, मैंने सात आठ वीडियो बना के डाले हुए हैं, आप लोग गो थ्रू हो जाओ उन वीडियोस से, आप उन वीडियोस को देखो, आप उन वीडियोस से समझो, आपको बहुत बहुत बेनिफिट होगा, ठीक है। मेंस लेवल के क्वेश्चन आजकल वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं, वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चंस।
यानी कि एल्जेब्रा बेस्ड क्वेश्चंस। आजकल वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चंस का टाइम चल रहा है, ठीक है, तो वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चंस बहुत पूछे जा रहे हैं आजकल, ठीक है। प्रैक्टिस ऑन डीआई, ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है दोस्तों। परसेंटेज का सबसे ज़्यादा यूज़ जो होता है वो डीआई में ज़्यादा यूज़ होता है, और डीआई प्री में हो चाहे मेंस में हो, दोनों में डीआई का पार्ट काफ़ी रहता है। प्री में 10 से 15, 12 से 15 क्वेश्चन मान लो, और मेंस की बात करूं तो 80% टू 85% पेपर ही पूरा डीआई बेस्ड होता है, ठीक है। तो आप लोग इसको थोड़ा समझो, ठीक है। चलो आगे बढ़ा जाए। बाकी इन सब की प्रैक्टिस कैसे करनी है वो तो भाई हम धीमे धीमे इस पर करवाएंगे ही, पीडीएफ आपको हम अवेलेबल करा देंगे। कोशिश रहेगी कि मैं डीआई के सेशंस तुम्हारे लिए ज़रूर लेकर आऊँ, ठीक है, कोशिश रहेगी मेरी, लेकिन धीमे धीमे हर चीज़ हो पाती है, है ना। देखो eight, profit loss and discount, again extension है परसेंटेज का, एक्सटेंशन ऑफ परसेंटेज। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं आप लोगों से ये एक्सटेंशन है परसेंटेज का, क्योंकि प्रॉफिट लॉस और डिस्काउंट जो होते हैं बेसिकली हम क्या कैलकुलेट करते हैं, percentage profit, percentage loss, percentage discount, यही सारी चीजें तो कैलकुलेट करते हो आप लोग। तो क्या ये परसेंटेज नहीं कैलकुलेशन कर रहे हैं हम लोग? तो अगर हमें परसेंटेज ही नहीं आएगी तो ये प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट भूल जाना आप लोग, ये सपने में भी नहीं आएगा फिर तुमको, अगर तुमको परसेंटेज का कॉन्सेप्ट नहीं पता तो, है ना। इसीलिए प्रॉफिट लॉस डिस्काउंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन परसेंटेज के बाद, परसेंटेज आ जाए उसके बाद बहुत सारे क्वेश्चंस इससे बनते ही बनते हैं, प्री और मेंस दोनों में। DIs are very important for exam point of view. और अगेन थर्ड वाला हमारा वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चंस। देखो ये ऐसी चीजें हैं जो आपको पेपर में मिलनी ही है दोस्तों, ये हमेशा आएंगी आपके पेपर में, ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपके पेपर में ये सारी चीजें आए ही नहीं, ये आनी ही है आपके पेपर में, इनसे आप बच नहीं सकते। मेंस की बात कर रहा हूं मैं, है ना, अभी मैं बाद में डिस्कस करूंगा प्री में हमें क्या करना है, मेंस में हमें क्या करना है, ठीक है। तो इसीलिए इस वीडियो को स्किप मत करना, बस आप लोग कोशिश करना कि पूरा वीडियो आराम से देख लो, आधे पौने घंटे में कोई दिक्कत नहीं आने वाली, ठीक है। ध्यान से देखना, मुझे पता है कि आपको परेशानी बहुत है पर इस सब्जेक्ट से, कोशिश है कि आप लोग थोड़ा इस परेशानी से बाहर आओ। अब आते हैं देखो आगे ratio, again very very important. ये तो हमें ना, ये चीजें तो हमें, इन पे तो मास्टरी करनी है हमको, इन पे तो हमको मास्टरी करनी है। रेशो है, इसमें age based question, coins based question, income expenditure based question, miscellaneous questions, सारे इंपॉर्टेंट हैं, सारे इंपॉर्टेंट हैं। इवन पार्टनरशिप, और इसका नाम जरूर सुना होगा, मिक्सचर एलिगेशन और DI. DI based on ratio, percentage and profit loss discount, देख रहे हो, सब पे मिला के मिक्सचर डीआई का बनेगा। तो जब हमें इनके कॉन्सेप्ट नहीं पता बेटा तो फिर हम करेंगे कैसे यार, हमें करना भी तो है इनको, करते कैसे हैं इनको जब हमें इनके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाते हैं। इसीलिए धीमे धीमे करके आज मैंने परसेंटेज के कॉन्सेप्ट तुम लोगों को समझा रखे हैं, परसेंटेज के क्वेश्चंस भी करवा रहा हूँ धीमे धीमे करके, लेवल के क्वेश्चंस मैं करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर उसके बाद में हम रेशो पर भी आएंगे, रेशो को भी समझाऊंगा तुमको, उसके बाद ही मैं कोई डीआई वगैरह स्टार्ट करूंगा पढ़ाने के लिए। तो पहले ये सारी चीज़ें, ठीक है, आगे देखते हैं। देखो simple and compound interest, simple compound interest का हमेशा एक क्वेश्चन आता ही आता है, ऐसा हो ही नहीं सकता कि क्वेश्चन इनसे ना बने, प्री हो चाहे मेंस हो, कैलकुलेटिव क्वेश्चंस होते हैं खासतौर से कंपाउंड इंटरेस्ट के, जो हमको लगता है कि कैलकुलेटिव हैं, लेकिन कैलकुलेशन हर जगह है आज की डेट में, आप कैलकुलेशन से बच नहीं सकते। पहले कह देते थे सी आई ए बहुत कैलकुलेटिव आता है, चलो छोड़ देते हैं, एक आध क्वेश्चन आएगा, नहीं यार ऐसा नहीं करना है। अगर आपको मेंस, अगर आपको मेंस में एक प्रॉपर स्कोर चाहिए, मेंस में अगर आप इसको, असली मुद्दा तो मेंस का है, प्रॉपर स्कोर चाहिए तो आपको अरिथमेटिक ढंग से करना ही पड़ेगा, तो आपको अरिथमेटिक ढंग से करना ही पड़ेगा, अरिथमेटिक को आपको लपेटना पड़ेगा, आप इसको स्किप नहीं कर सकते, आपको अरिथमेटिक करना पड़ेगा। मेरी बात बहुत सारे बच्चों को बहुत बुरी लग रही होगी कि यार ये तो बहुत कुछ बता दिया, लेकिन बेटा तुम्हें सिर्फ प्री क्लियर करना है क्या, मेंस नहीं करना है क्या तुम लोगों को क्लियर? प्री क्लियर करने का तरीका तो मैं तुमको भी बताने वाला हूं आगे चल के, वो चीजें कर लेना, प्री क्लियर हो जाएगा तुम लोगों का। लेकिन मेरा मुद्दा क्या है, मेंस। मैं हमेशा ऐसा मान के चलता हूं, प्री और मेंस में जो डिफरेंस मेरी नज़र में होता है, प्री और मेंस का जो डिफरेंस मेरी नज़र में है, अगर प्री तुम्हारा ट्वेंटी परसेंट है तो मेंस तुम्हारा एट्टी परसेंट है। मेरी नज़र में इतना अंतर है दोनों के बीच में, प्री और मेंस में। तो प्री अपनी जगह पे होता है, मेंस अपनी जगह पे होता है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं। Time and work, again arithmetic का पार्ट है, हर पेपर में क्वेश्चंस आते ही आते हैं, हर पेपर में क्वेश्चंस आते ही आते हैं, टाइम एंड वर्क से पूछे ही जाते हैं, हर पेपर में कभी ना कभी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए हैं, ठीक है। अगेन यहाँ पे मैं क्या लिख रहा हूँ, variable based questions are the most important one nowadays, खास तौर से ऐसे क्वेश्चंस के लिए, अरिथमेटिक के क्वेश्चंस के लिए। Moderate to difficult level questions पे प्रैक्टिस होगी इसमें, ठीक है। डीआई कोशिश रहेगी कि डीआई भी इससे रिलेटेड दो चार मैं आपको करवा दूं, टाइम एंड वर्क से रिलेटेड। तो selection manch की ऐप भी है तुम्हारे पास, selection manch की ऐप को भी इंस्टॉल करना आप लोग। आपको प्ले स्टोर पे क्या लिखना है, selection manch without space, Play Store पे लिख देना, ये आपको ऐप मिल जाएगी। अभी आप टेस्ट सीरीज इस पर दो, अभी कुछ दिन में इस पर कोर्स भी लॉन्च हो जाएगा, इस पर हमारी क्लासेस भी आएंगी, ठीक है। इस पर टेस्ट सीरीज बहुत बढ़िया है, हमने ही भाई खुद से देखा है कंटेंट अपने हिसाब से, हमने टेस्ट सीरीज को अपने हिसाब से ही बोला है, इसीलिए आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको डाउनलोड करो बेटा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको इंस्टॉल करो आप सब लोग, ठीक है। आप लोगों के बेनिफिट ही होगा, आपका नुकसान नहीं है कोई। आप सोच रहे हो कि आप, आप तो अपना फ़ायदा बता रहे हो सर, हमारा फ़ायदा है लेकिन तुम्हारा कोई नुकसान नहीं है, इतना बड़ा कोई नुकसान नहीं होगा तुम लोगों का, है ना। चाहे वो android users हों, चाहे वो iOS users हों, एप्पल फ़ोन वाले बच्चे हों, ये दोनों के लिए है। आप प्ले स्टोर पे जाके इसको डाउनलोड कर सकते हो बेटा, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं टाइम स्पीड डिस्टेंस। इसको मैं इंपॉर्टेंट की श्रेणी में रखता हूँ, इसको मैं इंपॉर्टेंट की श्रेणी में रखता हूँ भाई। मैं कभी नहीं चाहता कि हमारे बच्चे इस टॉपिक को छोड़ें, मैं कभी भी नहीं चाहूँगा कि आप इसको स्किप करके जाओ। क्यों नहीं चाहता मैं? क्योंकि इससे निश्चित है आपको क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा, ये निश्चित बात है कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आपको मिलना ही मिलना है। Questions based on concepts of relative speeds, जब दो लोग मूविंग कंडीशन में चलते हैं उस पर बेस्ड क्वेश्चंस, दो ट्रेन भागी जा रही हैं उस पर based question, boat and stream extremely important चीजें हैं ये, कहीं ना कहीं तुमको ये एग्जाम में मिलेंगे ही मिलेंगे भाई, ठीक है ना। DI is based on train, boat and stream, इस पर आते ही हैं, और वेरिएबल बेस्ड प्रॉब्लम सब में सेम रहने वाली हैं। जहां तक अरिथमेटिक की बात है, तो जहां तक हमारा अरिथमेटिक है वहां पर हमारे वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चन आज की डेट में आएंगे ही आएंगे, इनको हमें करना ही पड़ेगा, इनको हमें सॉल्व करना ही पड़ेगा, इनसे हमको बचना नहीं है, इनको हमें फेस करना है। टाइम स्पीड डिस्टेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, चाहे प्री हो चाहे मेंस हो। प्री में भी दो से चार क्वेश्चन तुम्हें मिलेंगे, मैं लिख के दे रहा हूँ ये बात, दो चार नहीं मिलेंगे तो दो या तीन क्वेश्चन कहीं नहीं गए। और मेंस में भी, मेंस में तो खास तौर से उम्मीद है कि एक डीआई जरूर आएगी, मेंस में एक डीआई जरूर बनेगी, टाइम स्पीड डिस्टेंस से एक डीआई जरूर बनेगी मेंस में, और बनती आ रही है हमेशा। टाइम एंड वर्क से भी आ रही है आज की डेट में, ठीक है। अरिथमेटिक तो आपका थोड़ा सही होना ही जरूरी है, जिस एग्जाम की तुम प्रिपरेशन कर रहे हो वहाँ पर आजकल Quant की कट ऑफ बेटा बहुत कम जाती है। इस बात को आप लोग समझना। Quant की कट ऑफ कम जाने के लिए बहुत सारी रिसर्च भी है, बहुत सारे लोग अपने बात भी बताते हैं Quant की कट ऑफ कम क्यों जा रही है। उसके रीज़न है बहुत सारे Quant की कट ऑफ कम जाने के। एक तो सबसे जो मुझे इंपॉर्टेंट लगती है वो लैक ऑफ इंटरेस्ट है। Lack of interest of aspirants, lack of interest. ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, लैक ऑफ इंटरेस्ट क्यों है? क्योंकि उनको लगता है कि comparatively other subjects are easier when we compare other subjects to quant, but this is not true. If you take interest in quant, you will feel कि ये तो बहुत बढ़िया है यार, Quant में तो एक्यूरेसी बढ़ जाती है अगर हम करने लग जाएं तो। इंग्लिश में एक्यूरेसी वही बढ़ा सकता है जो जिसकी रीडिंग हैबिट बहुत अच्छी होती है। But in case of quant, अगर आप Quant में इंटरेस्ट लेते हो और आपके क्वेश्चन सॉल्व होने स्टार्ट हो जाते हैं तो उसका आनंद ही अलग होता है, मजा आ जाएगा आपको, आपको लगेगा आप अब आया कॉन्फिडेंस, ठीक है। इसीलिए सबसे पहली चीज जो मैं कहना चाहूंगा, इस इंटरेस्ट को, लैक को मैं खत्म कर दो, ठीक है। इंटरेस्ट जगाओ, इंटरेस्ट के साथ पढ़ना स्टार्ट करो, एक पॉजिटिव वाइब के साथ पढ़ना स्टार्ट करो कि यार मुझे Quant पढ़ना है, ठीक है। चलो अब देखो ये बात करते हैं इसकी permutation combination and probability. Pre में एक या दो क्वेश्चन, प्री में एक या दो क्वेश्चन, और मेंस में उम्मीद है डीआई आ जाए, केसलेट आ जाए, <coughs> सॉरी, तो उम्मीद है <coughs> sorry, some question we see in pre probability based DI, ठीक है, important for mains point of view, ठीक है। अब देखो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन प्रोबेबिलिटी आप सब लोगों ने नहीं पढ़ा होगा, उतने ढंग से नहीं पढ़ा होगा, मुझे उम्मीद है। लेकिन क्या होते हैं ये परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन, देखो थोड़ा सा मैं तुमको आज कुछ बताता हूं। परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन क्या है, ये परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन है क्या? हिंदी में बोलते हैं इनको क्रमचय संचय। हिंदी में क्या बोलते हैं इनको? क्रमचय संचय। ये कुछ भी नहीं है बेटा, ये होते हैं वे ऑफ काउंटिंग, गिनने के तरीके, वे ऑफ काउंटिंग है ये, गिनने का तरीके। अब गिनना क्या है, जैसे मान लो मैं आपके सामने लिख दूं हैप्पी हैप्पी, मैं आपसे कहता हूं एक सेकंड रुको, selection manch, ठीक है, मैं आपसे कहता हूं selection manch, इसमें जितने भी लेटर्स हैं इन लेटर्स को मैं कितने तरीके से अरेंज कर सकता हूं? तो ये काउंटिंग हुई कि नहीं हुई? इसका आंसर मुझे आप कमेंट बॉक्स में देना। सिलेक्शन मंच को in how many ways, in how many ways, जो जो क्वेश्चन मैं पूछ रहा हूं अगर आप मुझे आंसर कमेंट बॉक्स में दोगे तो मुझे पता लगेगा कि आप लोगों ने इंटरेस्ट लिया था सेशन के अंदर। In how many ways we can arrange the letters, the alphabets, कितने तरीके से अरेंज कर सकते हो आप लोग? इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर देना जो बच्चे इसको देख रहे हैं, ठीक है। आ जाओ आगे। डेटा सफिशिएंसी, प्री हो या मेंस, डेटा सफिशिएंसी इंपॉर्टेंट होता है, चाहे प्री हो चाहे मेंस हो। डेटा सफिशिएंसी आपको काम आएगा, बहुत ज़्यादा काम आएगा आपके डेटा सफिशिएंसी, ठीक है। देखो डेटा सफिशिएंसी के क्वेश्चंस का जो लेवल है वो मॉडरेट लेवल रहता है, मॉडरेट लेवल यानी कि ये बहुत ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चंस नहीं बनाते, बहुत ज़्यादा आसान क्वेश्चंस नहीं बनाते, ये थोड़ा कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी चेक करते हैं आपकी, ठीक है। जैसे स्टेटमेंट्स दिए जाते हैं, स्टेटमेंट वन, स्टेटमेंट टू, स्टेटमेंट थ्री, और फिर एक कंक्लूजन आपसे पूछ लिया जाता है। तो अगर हमको इन स्टेटमेंट्स का क्लैरिटी नहीं होगी कॉन्सेप्ट्स की, तो हम इस कंक्लूजन पे आ नहीं पाएंगे, हम उस कंक्लूजन को बता नहीं पाएंगे। डेटा सफिशिएंसी के क्वेश्चंस ज़रूर पूछे जाते हैं एग्जाम में, आपको इस पर फोकस करना पड़ेगा। आपको अगर डेटा सफिशिएंसी को अच्छे से करना है तो आपको अरिथमेटिक अच्छा चाहिए। अगेन देखो मैं बार बार क्यों लिख रहा हूँ अरिथमेटिक, क्योंकि इसका यूज़ है, अरिथमेटिक अच्छा चाहिए आपको, तब आप इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर पाओगे। आ रही है बात समझ में? अब क्यों मैं बार बार कह रहा हूँ कि आप लोगों को सिलेक्शन के लिए पढ़ना है, ना कि प्री निकालने के लिए पढ़ना है। प्री निकालने के लिए पढ़ना चाहते हो क्या? प्री निकाल के चैंपियन हो जाओगे क्या? प्री है, मेंस है, इंटरव्यू होता है, हर चीज़ के लिए तो अलग इंपॉर्टेंट रोल होता है, है ना। चलो मेंसुरेशन, गाइज मेंसुरेशन एक ऐसा टॉपिक है, इससे एक या दो क्वेश्चन आने की संभावना पूरी पूरी रहती है, और ये होता है पूरा का पूरा फॉर्मूला बेस्ड, ये पूरा का पूरा है फॉर्मूला बेस्ड, फॉर्मूला बेस्ड।
क्योंकि ये एसएससी का पेपर नहीं होता, ये बैंकिंग का पेपर होता है। तो मेंसुरेशन हमारा जो रहता है बेसिकली फार्मूला बेस्ड मेंसुरेशन आती है हमारी, ठीक है। अब ये दो पार्ट में डिवाइडेड है मेंसुरेशन हमारी, एक टू डी का पार्ट होता है टू डायमेंशनल, एक थ्री डी का पार्ट होता है थ्री डायमेंशनल। अब टू डायमेंशनल में क्या क्या आता है देखो, टू डायमेंशनल में बेसिकली तीन चीज़ें तुम्हें समझनी है। एक तो क्या आएगा तुम्हारा स्क्वायर, एक क्या आएगा तुम्हारा ट्रायंगल, ठीक है, तीसरा क्या आएगा तुम्हारा क्वाड्रिलेटरल। ये तीन चीज़ें हैं और ये तीन ही चीज़ें होती हैं टू डी में, सर्कल, ट्रायंगल, क्वाड्रिलेटरल। अब ये क्वाड्रिलेटरल कई तरीके के होते हैं, ट्रायंगल भी कई तरीके के होते हैं, तो फॉर्मूला मामला यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो गया। थ्री डी में बेसिकली आपको क्या पढ़ना है, क्यूब, क्यूबॉइड, सिलेंडर, कोन, स्फेयर। कम से कम ये चीज़ें तो ढंग से पढ़नी ही पढ़नी है, ठीक है। तो मेंसुरेशन को मैं, अगर जिनका मैथ्स बैकग्राउंड नहीं है तो वो एक बार को इसको स्किप कर दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन फॉर्मूला अगर जिनको अच्छे लगते हैं, जो फॉर्मूले याद कर पाते हैं, जिनका बैकग्राउंड मैथ्स का है, उनके लिए बेनिफिट है, पॉजिटिव है। आसान क्वेश्चन आता है, बहुत ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं आता दोस्तों इसका, आराम से कर जाओगे, ठीक है। अब भाई बात करते हैं, असली मुद्दे पे आते हैं। ये क्या कह रहा है, special practice on mains based questions. मैं ऐसा क्यों लिख रहा हूं, special practice on mains based question क्यों ज़रूरी है ये? ये इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम को बनना है एनवायरनमेंट फ्रेंडली, हमको बनना है एनवायरनमेंट फ्रेंडली। कहते हैं ना अनुकूलन, एडेप्टेशन। भाई ऑस्ट्रेलिया की टीम इंडिया खेलने आती है तो कुछ दिन पहले ही वो लोग आ जाते हैं, फिर यहाँ की कंडीशन में बॉलिंग करते हैं, बैटिंग करते हैं, अपने आप को उस मौसम में ढालते हैं। वही चीज़ मैं आपसे कहना चाहता हूँ, हम हमेशा प्री की तैयारियों में लगे रहते हैं, लेकिन स्पेशल फोकस होना चाहिए मेंस के क्वेश्चंस पे, क्योंकि हमें मेंस के लिए एनवायरनमेंट फ्रेंडली होना है, मेंस के एनवायरनमेंट का फ्रेंडली होना है हमें। आ रही है बात समझ में? क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, यहाँ ज्योग्राफी नहीं पढ़ा रहा हूँ बेटा, मैं यहाँ पे तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये क्यों ज़रूरी है। क्योंकि एक बार अगर हम इस एनवायरनमेंट में आ जाते हैं ना, तो फिर हमें वो प्री वाली चीज़ें इतनी अच्छी नहीं लगती, हम कहते हैं यार मेंस की तैयारी करेंगे हम।
हम मेंस के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। एक बार बेस बनने के बाद आप खुद कहोगे कि आप प्री नहीं, हम मेंस के क्वेश्चन करेंगे सर, अब हम मेंस के मॉक्स लगाएंगे। टीआई प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है, इजी टू डिफिकल्ट लेवल चाहिए। Algebra based questions, variable based questions की बात कर रहा है ये। क्वाड्रेटिक इक्वेशन मेंस लेवल की बहुत इंपॉर्टेंट है, and data sufficiency mains level मैंने अभी बताया आप लोगों को, ठीक है, ज़रूरी चीज़ें हैं। और मैं बता रहा हूं कि आप कुछ कुछ चीज़ों को फॉलो करोगे ना, आपको आपके मार्क्स में डिफरेंस मिलेगा, आपको आपकी अप्रोच में डिफरेंस मिलेगा, ठीक है। अब बेटा बात मैं करता हूं तुम लोगों से थोड़ा सा हमारे प्रीलिम्स के बारे में। प्रीलिम्स के बारे में तो देखो, प्रीलिम्स का अपना अपना टारगेट होता है सबका, प्रीलिम्स को सॉल्व करना सबका अपना अलग अलग हिसाब किताब रहता है, ठीक है। हमारे पास ट्वेंटी मिनट्स का टाइम होता है और हमारे पास थर्टी फाइव क्वेश्चंस का स्लॉट होता है। Twenty twenty minutes and thirty five questions, ठीक है। अब ट्वेंटी मिनट्स थर्टी फाइव क्वेश्चंस में तुम्हें सॉल्व करने हैं, थर्टी फाइव क्वेश्चन ट्वेंटी मिनट्स में सॉल्व करने हैं, तो हर क्वेश्चन के लिए लेस देन वन मिनट, ठीक है, अलॉटेड फॉर ए क्वेश्चन। एक क्वेश्चन के लिए अगर हमारे पास एक मिनट का समय भी नहीं है तो हमें कुछ तो एक्स्ट्रा करना पड़ेगा, कुछ तो एफर्ट डालना पड़ेगा, ठीक है। उसी लिए मैंने बोला आप लोगों से, जब हम स्टार्टिंग में पढ़ रहे थे, स्टार्टिंग की पहली स्लाइड की बात मैं आप लोगों के सामने करूं, अगर मैं इस स्लाइड की बात मैं आप लोगों के सामने करूं तो मैंने आपको यहाँ क्या समझाया था, इन तीन टॉपिक से, इन तीन टॉपिक से आपको कितने क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, चौदह से पंद्रह क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं इन तीन टॉपिक से। ये आपके प्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आपका प्री क्लियर हो जाता है इन चीज़ों से। बाकी आप पढ़ोगे, नो डाउट आपको पढ़ना पड़ेगा, है ना, लेकिन अगर आपको प्री क्लियर करना है तो प्री क्लियर करने के लिए इन तीन चीज़ों पर विशेष फोकस लगा दो, ठीक है, विशेष फोकस इनके ऊपर तुमको लगाना है। देखो अब क्या करना है, सबसे पहला टारगेट होना चाहिए डेली मॉक्स। प्रीलिम्स की कर रहे हो तो प्रीलिम्स के मॉक्स जरूर लगाओ, डेली डेली मॉक्स लगाने चाहिए, ठीक है, पहला टारगेट। दूसरा एनालिसिस, कि जो मैं पेपर दे रहा हूँ क्या मैं खुद सेटिस्फाइड हूँ अपने परफॉर्मेंस से, ये एनालिसिस होना चाहिए, सेल्फ रियलाइजेशन होना चाहिए। तीसरा वीक पॉइंट्स जो लग रहे हैं उनको मार्क कर लो, उन पर वर्क करना स्टार्ट कर दो। वीक पॉइंट्स जो लग रहे हैं उन पर वर्क करना स्टार्ट कर देंगे। चौथा, टाइम मैनेजमेंट। ये चार चीज़ें हैं बेटा। चौथा, टाइम मैनेजमेंट। ये चार चीज़ें तुमको करनी पड़ेंगी। प्री अगर आपको प्रीलिम्स क्लियर करना है अपना, अगर ये प्रीलिम्स क्लियर करना है बेटा, तो आपको इन चार चीज़ों पर फोकस लगाना पड़ेगा। अरे ये बात समझ में? अगर तुमने ये करना स्टार्ट कर दिया तो उम्मीद है कि within within ten to fifteen days तुम अपने आप चेंज देखना स्टार्ट कर दोगे। हमारी ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि सर हमको ये बता दो, सर हमको वो बता दो ना, तुम खुद से ही एनालाइज करना स्टार्ट कर दोगे चीज़ों को। ठीक है। तो दोस्तों किसी दिन मेंस के बारे में भी डिस्कस करूंगा बहुत डिटेल में, मेरे दिल में बहुत है, मेंस के बारे में डिस्कस करना चाहता हूं मैं, लेकिन फिलहाल मैंने आज जो आपको बताया एक बेसिक प्रारूप मैंने आपको समझा दिया, क्या क्या होता है, कैसे कैसे होता है। ठीक है, ये आपको समझना पड़ेगा कि अरिथमेटिक इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, आप उसको स्किप नहीं कर सकते हो। दूसरा, मैंने आपको कुछ चीज़ें और समझाने की कोशिश की है, जैसे प्री पॉइंट ऑफ व्यू से हमें क्या करना चाहिए। प्री के लिए मैंने पूरा तुमको बताया है क्या करना है तुमको, स्पीड मेंटेन करनी है, टाइम मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ये एग्जाम्स हैं, एप्टीट्यूड का पेपर है ये। ठीक है, चलो दोस्तों इसी उम्मीद से कि आप लोगों ने बहुत लर्निंग ली होगी इससे, और इस सेशन को लाइक कर दो, इसको शेयर कर दो, मैक्सिमम अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो, जहाँ जिस ग्रुप में कर सकते हो शेयर कर देना इस सेशन को, जिससे कि औरों को भी समझने में आसानी हो जाए, चीज़ों को जानने में आसानी हो जाए सब लोगों को। ठीक है, कोशिश करना कि जो मैंने चीज़ें समझाई हैं उनको खुद से ऑब्जर्व करके देखना क्या हमारे लिए वो ज़रूरी है या नहीं है। आपको एग्ज़ाम क्लियर करना है ना, यहाँ फालतू में टाइम इन्वेस्टमेंट या टाइम वेस्ट करने तो हम आए नहीं है ना। अगर हमको असलियत में एग्जाम क्रैक करना है तो हमें ये चीज़ें फॉलो करनी है। ठीक है, थैंक यू।